C I E T N C E R T presents.
Trilingual Dictionary of History for Schools. इतिहास, विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
तारीख की लुगत स्कूलों के लिए सहल आसानी।
Letter H. Index, word and page number. Hadis, Hadith.
Page 58.
Hagiography,
Page 58.
Hanafi,
Page 58.
Harem,
Page 58.
Harijan,
Page 58.
Hasil,
Page 59.
Hieroglyph,
Page 59.
Hieroglyphic script,
Page 59.
Hellenic, Hellas, Hellenistic, Hellenism,
Page 59.
Heritage,
Page 60.
Hijra, Hijri era,
Page 60.
Hinayana,
Page 60.
Hinduism,
Page 61.
Historiography,
Page 61.
Homo erectus,
Page 61.
Homo habilis,
Page 61.
Human evolution,
Page 61.
Humanism, Humanist,
Page 62.
Hunter-gatherers.
Page 62.
Now let's move to the Dictionary of History, page 58. Hadis, Hadith. Hadith refers to the sayings and deeds of Prophet Muhammad that were recorded by the followers after his death. It is considered as an important source of moral guidance and religious views. After the Quran, it is the sole authoritative text. Hadis, Hadith. पैगंबर मोहम्मद के कथनों और कार्यों को हदीस कहा जाता है, जो पैगंबर की मृत्यु के बाद उनके अनुयायियों द्वारा लिपिबद्ध किए गए थे। इसे मुसलमानों के लिए नैतिक मार्गदर्शन और धार्मिक विचारों का एक महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है। कुरान के बाद ये एकमात्र पूर्ण प्रामाणिक ग्रंथ है।
हदीस।
हदीस से मुराद पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकवाल और अफ़ाल हैं, जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरुओं ने जमा किया। ये मजहबी मामलात और अखलाकी हिदायत के लिए निहायत अहम माखिज़ हैं। अहादीस कुरान के बाद वाहिद मस्तंद मतन हैं।
Hagiography The term refers to the biography of a saint or religious leader. Hagiographies often extol the virtues and achievements of saints and may not always be literally accurate. संत चरित लेखन किसी संत या धार्मिक नेता की जीवनी को संत चरित लेखन कहा जाता है। संतों की जीवनियों में अक्सर उनके गुणों तथा उपलब्धियों की प्रशंसा की जाती है और ये संभव है कि उनकी ऐसी प्रशंसा हमेशा पूरी तरह सही न हो।
बुज़ुर्गों की स्वान हयात। इससे मुराद बुज़ुर्गों या मजहबी रहनुमाओं की सुहान उम्री है। बुज़ुर्गों की सुहान हयात में अक्सर व बेशतर उनकी खूबियाँ और कामयाबियों का बड़ा चढ़ाकर बयान किया जाता है, जो कि हमेशा लफ्ज़ ब लफ्ज़ दुरुस्त नहीं होती।
Hanafi It is one of the four schools of law in Sunni Islam. The other three schools are Maliki, Shafi'i, and the Hanbali. The Hanafi school was founded by Imam Abu Hanifa, who was born in Kufa, Iraq in 689 CE. The Hanafi school is predominant and widespread and has a large following in the world. Hanafi ये सुन्नी इस्लाम की चार वैचारिक धाराओं में से एक है। अन्य तीन वैचारिक धाराएँ हैं मालिकी, शाफई और हम्बली। Hanafi वैचारिक धारा की शुरुआत इमाम अबू हनीफा द्वारा की गई थी, जिनका जन्म इराक के कूफा नगर में छह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। Hanafi विचारधारा का सबसे अधिक दबदबा और विस्तार है और दुनिया में इसके अनुयायियों की संख्या भी काफी बड़ी है।
Hanafi, ये सुन्नी इस्लाम के चार फ़की मसलकों में से एक मसलक है। दूसरे तीन मसलक मलकी, शफ़ी और हनबली हैं। Hanafi मसलक की बुनियाद इमाम अबू हनीफा ने रखी, जो छह सौ नवासी ईस्वी में कुफा, इराक में पैदा हुए थे। Hanafi सबसे ज़्यादा मकबूल और फैला हुआ मसलक है, जिसके पैरों पूरी दुनिया में पाए जाते हैं।
Harem. It is an Arabic word which literally means a sacred place.
Gradually, it came to refer to that part of household where women of a family lived. In medieval times, harem was essentially associated with the royal class where the women folk of the rulers were maintained. The Mughal emperors were particularly known for having lavish harem. According to Italian traveler Manucci, there were women of different races, communities and regions in the Mughal harem. Harem ये अरबी भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है एक पवित्र स्थान। धीरे धीरे इस शब्द का तात्पर्य घर के उस हिस्से से हो गया जहाँ परिवार की औरतें रहती थीं। मध्यकाल में हरम का संबंध प्रमुख रूप से शाही परिवार के उस हिस्से से हो गया जहाँ शासकों की बेगमें रहती थीं। मुगल बादशाह खास तौर पर अपने शानदार हरम के लिए जाने जाते थे। इटली के यात्री मनुची के अनुसार मुगल हरम में भिन्न भिन्न जातियों, समुदायों तथा क्षेत्रों की औरतें होती थीं।
हरम ये अरबी लफ्ज़ है जिसके लफ्ज़ी मायने मुक़द्दस मकाम हैं। रफ्ता रफ्ता इससे घर का वो हिस्सा मुराद लिया जाने लगा जहाँ ख़ानदान की ख़वातीन रहती थीं। अहद वस्ता में हरम लाजमी तौर पर शाही घराने के हिस्से से मुतालिक था, जहाँ सिर्फ हुक्मरानों की ख़वातीन के लिए इंतज़ाम व इंसराम किया जाता था। मुग़ल हुक्मरान ख़ास तौर पर शानदार हरम रखने के लिए मारूफ थे। अतलवी सिया मनोची के मुताबिक मुग़ल हरम में मुख्तलिफ़ नस्लों, कौमों और इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन होती थीं।
Harijan. The word Harijan literally means a child of God. This word was used by Mahatma Gandhi for the people who belonged to the then untouchable castes of India. By this, Gandhiji tried to suggest the essential equality of all human beings and also that those who were considered as socially low were especially dear to God. Gandhiji personally visited Harijan colonies to render social service. Under his guidance, Harijan Sevak Sangh and a journal by the name Harijan were started to promote the cause of socially marginalized. Harijan Harijan शब्द का शाब्दिक अर्थ है ईश्वर की संतान। इस शब्द का प्रयोग महात्मा गांधी द्वारा उन लोगों के लिए किया गया था जिन्हें भारत में उन दिनों अछूत कहा जाता था। इस शब्द के द्वारा गांधी जी ने यह दर्शाने का प्रयत्न किया था कि सभी मनुष्य मूल रूप से समान हैं और जिन्हें सामाजिक रूप से नीचा समझा जाता है, वे विशेष रूप से ईश्वर को प्रिय होते हैं।
गांधी जी स्वयं हरिजन बस्तियों में जाकर सामाजिक सेवा प्रदान करते थे। उनके मार्गदर्शन में सामाजिक रूप से उपेक्षित वर्गों के हित को बढ़ावा देने के लिए हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई और हरिजन नामक पत्रिका का प्रकाशन शुरू हुआ।
हरिजन। लफ्ज़ हरिजन के लग़वी मायने हैं खुदा के बच्चे। इस लफ्ज़ का इस्तेमाल महात्मा गांधी ने अपने ज़माने में हिंदुस्तान की अछूत ज़ातों के लिए किया था। गांधी जी ने उसके ज़रिए तमाम इंसानों के माबीन लाजमी मसावत का दर्स देने और ये बावर करने की कोशिश की थी कि जो लोग समाजी तौर पर अदना समझे जाते हैं, वो ख़ास तौर पर खुदा के प्यारे होते हैं। गांधी जी ने हरिजन बस्तियों में समाजी खिदमात के लिए ज़ाती तौर पर दौरा किया था। उनकी रहनुमाई में समाज के पास मानदा और कमज़ोर तबके की फलाह व बहबूद के लिए हरिजन सिविक संघ का क़याम अमल में आया और एक रिसाला हरिजन नाम से जारी किया गया था। पेज 59
Hasil. The term Hasil signified the actual revenue collected by the Mughal state. See also Jama. हासिल मुगल राज्य द्वारा इकट्ठा किए गए वास्तविक राजस्व को हासिल कहा जाता था। जमा भी देखें।
हासिल। इस इस्तिलाह से मुराद मुग़ल शहंशाहों के ज़रिए वसूल की जाने वाली मालगुजारी की मुतअय्यना मिकदार है। मज़ीद देखें जमा।
Hieroglyph, hieroglyphic script. The Greek word hieroglyph literally means sacred sign. Derived from this word, hieroglyphic script refers to an ideographic writing system which developed in Egypt around 3000 BCE and continued to be in use till the 4th century CE. Hieroglyphic script was used mainly to write formal inscriptions with religious and monumental purposes. Some 700 signs were employed to write these inscriptions that combined ideograms and phonetic symbols. Hieroglyphs were first deciphered in the early 19th century following the discovery of the bilingual Rosetta Stone inscription. Sometimes the term is also used to describe ornamental scripts that were used by Minoan, that is, authors of the Aegean Bronze Age civilization on the island of Crete, the Hittites, that is, ancient Anatolian people, and the Mayans, that is, authors of pre-Columbian Maya civilization in parts of Central America.
चित्रलेख, चित्रात्मक लिपि। यूनानी शब्द हायरोग्लिफ का शाब्दिक अर्थ है पवित्र चिन्ह। इस शब्द से निकली हायरोग्लिफिक लिपि का तात्पर्य उस भावसूचक लिखावट से है जो 3000 ईसा पूर्व के आसपास मिस्र में विकसित हुई थी और ईसा की चौथी शताब्दी तक प्रयोग में रही थी। इस लिपि का प्रयोग धार्मिक तथा स्मारकीय प्रयोजनों हेतु औपचारिक अभिलेखों को लिखने के लिए किया जाता था। इसमें लगभग 700 चिन्हों का प्रयोग किया जाता था, जिनमें भाव चिन्ह एवं ध्वनि प्रतीक शामिल थे। 19वीं सदी के प्रारंभ में जब द्विभाषी रोसेटा शिलालेख की खोज हुई तो इन चिन्हों को पहली बार पहचाना या पढ़ा गया। कभी-कभी हायरोग्लिफिक शब्द का प्रयोग कुछ अन्य आलंकारिक लिपियों के लिए भी किया जाता है, जो मिनुअन अर्थात क्रीट द्वीप पर रहने वाले एशियन कांस्य युगीन सभ्यता के प्रणेता लोग, हित्ती अर्थात प्राचीन अनातोलियाई लोग और माया लोगों अर्थात मध्य अमेरिका के कई भागों में प्राक कोलंबियाई माया सभ्यता के प्रणेता द्वारा इस्तेमाल में लाई जाती थी।
हायरोग्लिफ, हायरोग्लिफिक रस्मुल ख़त, नकुश मगदसा, तस्वीरी रस्मुल ख़त। यूनानी लफ्ज़ हायरोग्लिफ का लफ्ज़ी मफ़हूम नकुश मक़द्दसा है। इस लफ्ज़ से मुश्तक हायरोग्लिफ स्क्रिप्ट से मुराद तस्वीरी रस्मुल ख़त है, जिसके नशोनुमा तकरीबन तीन हज़ार क़ब्ल मसीह मिस्र में हुई और चौथी सदी ईस्वी तक मुसलसल इस्तेमाल में थी। तस्वीरी रस्मुल ख़त का इस्तेमाल ख़ास तौर पर मजहबी और यादगारी मकासिद के तहत रस्मी किताब लिखने के लिए किया जाता था। तकरीबन 700 अलामत का इस्तेमाल उन किताबों को लिखने में किया जाता था जो तस्वीरी तहरीर और सूतियाती अलामत पर मुश्तमिल थीं। नकुश मुक़द्दसा को पहली बार 19वीं सदी की इब्तिदा में रुस्ता पत्थर के जुलसानी कुतबत की दरियाफ्त के बाद समझा गया। बसा औक़ात इस इस्तिलाह का इस्तेमाल ज़ेबाइशी रस्मुल ख़त के लिए भी किया जाता है, जिसका इस्तेमाल मनौती यानी जजीरा करीट पर आबाद एजीन कांसे दौर के तहज़ीब के मौलफ़ीन, हती यानी कदीम अनाटोलियाई अफराद और माया वस्त अमरीका के माकबल को लंबियाई माया तहज़ीब के मौलफ़ीन करते थे।
Hellenic, Hellas, Hellenistic, Hellenism. The term Hellenic is derived from the Greek word Hellenikos, which refers to the language and culture of the ancient Greeks, much in the same way as the term Hellas refers to the land where the ancient Greeks dwelt.
Historically, however, the term Hellenistic age is dated to 323 BCE to 32 BCE when Greek culture spread across Western Asia and northeastern Africa following Alexander's military conquests. In several ways, this age stood out from the preceding Classical Age as the expanding Greek culture fused with other Oriental cultures and cities like Alexandria and Antioch emerged as the main centers of Hellenic culture. Historians are of the opinion that despite the fall of the last Hellenistic kingdom to the surging Roman might in 146 CE, Hellenic culture continued to flourish until the spread of Islam in the 7th century CE. This enthusiasm for adoption of Greek culture by various peoples during this period and also thereafter is generally referred to as Hellenism. यूनानी, यूनान प्रदेश, यूनानी प्रभाव, यूनानवाद। अंग्रेजी का हेलेनिक शब्द यूनानी शब्द हेलेनिकोस से बना है, जिसका तात्पर्य प्राचीन यूनान की भाषा तथा संस्कृति से है। इसी प्रकार Hellas शब्द उस प्रदेश का सूचक है जहाँ प्राचीन यूनानी लोग रहते थे। ऐतिहासिक दृष्टि से हेलेनिस्टिक युग का तात्पर्य 323 ईसा पूर्व से 32 ईसा पूर्व तक के समय से है, जब यूनानी सभ्यता सिकंदर के आक्रमणों के परिणाम स्वरूप पश्चिम एशिया और उत्तर पूर्व अफ्रीका में फैली थी। ये युग अपने पूर्ववर्ती श्रेण युग से कई मामलों में भिन्न था, क्योंकि इस दौरान विस्तारशील यूनानी संस्कृति अन्य पूर्वी संस्कृतियों के साथ मिल गई और सिकंदरिया और एंटियोक जैसे नगर यूनानी संस्कृति के मुख्य केंद्रों के रूप में उभर आए। इतिहासकारों के मतानुसार 146 ईस्वी में उभरती हुई रोमन ताकत के सामने अंतिम यूनानी राज्य द्वारा अपने घुटने टेक दिए जाने के बावजूद यूनानी सभ्यता ईसा की सातवीं सदी में इस्लाम के प्रसार तक फलती फूलती रही। इस अवधि के दौरान और उसके बाद भी विभिन्न समुदायों द्वारा यूनानी संस्कृति अपनाने के प्रति जो उत्साह दिखाया गया, उसे आमतौर पर यूनानवाद अर्थात Hellenism के नाम से पुकारा जाता है।
पेज 60 हेलेनी, Hellas, हेलेनियाई, Hellenism. ये इस्तिलाह यूनानी लफ्ज़ हेलेनिकोस यानी हेलेनिकोस से मुश्तक है, जिससे मुराद कदीम यूनानी ज़बान और तहज़ीब है।
ठीक इसी तरह Hellas से मुराद वो जगह है जहाँ कदीम यूनानी रहा करते थे। ताहम तारीख़ी लिहाज से हेलेनियाई अहद की इस्तिलाह का ताल्लुक 232 कब्ल मसीह से 32 कब्ल मसीह दौर पर होता है, जब सिकंदर की फ़ौजी फतूहात के बाद यूनानी तहज़ीब मगरिबी एशिया और शुमाल मशरक़ी अफ्रीका में फैल गई थी। कई लिहाज से इस अहद को गुज़िश्ता क्लासिकी दौर पर बरतरी हासिल है, इसलिए कि यूनान की अजीमुल शान तहज़ीब मशरक़ी शहरों और तहज़ीबों में ज़म हो गई थी। चुनाचे इस्कंदरिया और अंताकिया हेलीनियाई तहज़ीब व तमद्दन के अहम मराकज़ के तौर पर उभर के सामने आए। मुअर्रिख़ीन का ख़याल है कि 146 ईस्वी में रोमियो की बढ़ती हुई क़ुव्वत के आगे आखिरी हेलेनियाई सल्तनत की सरगुनी के बावजूद हेलेनियाई तहज़ीब सातवीं सदी ईस्वी में इस्लाम के फैलने तक मुसलसल उरूज पर रही है। मज़कूरा मुद्दत और इसके बाद भी लोगों में यूनानी तहज़ीब की तयीन जो जोश और जज्बा था, इसे आम तौर पर Hellenism यानी यूनान शहनासी से ताबीर किया जाता है।
Heritage. A person's heritage is made up of the practices and traditions that are passed on from one generation to the next in the context of family, community, and region where they have been raised. It comprises both cultural and natural heritage. Cultural heritage is created by human beings and is divided into tangible and intangible heritage. Tangible heritage includes objects, monuments, or sites of aesthetic, archaeological, anthropological, and ethnographical importance. Intangible heritage, on the other hand, includes all forms of traditional, popular, or folk culture like oral traditions, customs, languages, music, dance, rituals, festivities, indigenous medicine, and pharmacopoeia. Natural heritage, which is living in nature, includes outstanding physical and biological features and also the habitats of threatened animals and other species. विरासत। किसी भी व्यक्ति की विरासत वे आचार, व्यवहार तथा परंपराएँ हैं जो उसे उसके परिवार, समुदाय और क्षेत्र से पीढ़ी दर पीढ़ी मिलते आए हैं। विरासत मुख्यतः दो प्रकार की होती है, सांस्कृतिक विरासत और प्राकृतिक विरासत। सांस्कृतिक विरासत मानव निर्मित होती है और इसे मूर्त तथा अमूर्त श्रेणियों में बांटा गया है। मूर्त विरासत में वे वस्तुएँ, स्मारक तथा पुरास्थल शामिल होते हैं जो सौंदर्यात्मक, पुरातत्वीय, मानवशास्त्रीय तथा मानव जाति वर्णनात्मक दृष्टि से महत्वपूर्ण हों।
अमूर्त विरासत में सभी प्रकार की परंपरागत एवं प्रचलित लोक संस्कृति तथा उसके नाना रूप जैसे मौखिक परंपराएँ, रूढ़ियाँ, भाषाएँ, संगीत, नृत्य, रीति रिवाज, तीज त्योहार, स्वदेशी औषधियाँ शामिल होती हैं। प्राकृतिक विरासत जीवंत प्रकृति की होती है और उसमें विशिष्ट भौतिक एवं जैविक विशेषताएँ तथा लुप्त प्रायः जीव जंतुओं के आवास शामिल होते हैं।
मीरास, किसी इंसान की मीरास वो आमाल और रिवायत हैं जो ख़ानदान, कौम और जाए पैदाइश से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती आ रही हैं। इसमें सकाफ़ाती व फ़ितरी दोनों तरह की मीरास शामिल हैं। सकाफ़ाती मीरास इंसानों की तख्लीक है और इसे क़तई वगैरह क़तई मीरास में तकसीम किया जाता है। क़तई मीरास में सामान, यादगारें या हसीन मकामात, आसारियात, बशारियात और नस्लियात से मुतालिक अहम चीज़ें शामिल हैं। दूसरी जानिब गैर क़तई मीरास में रिवायती, मशहूर या अवामी सकाफ़त की तमाम शक्लें मसलन ज़ुबानी रिवायात, रसूम, ज़ुबानें, मौसीकी, रक़्स, मजहबी रसूम, त्यौहार, देसी दवाइयाँ और ज़ख़ीरा दोयात वगैरह शामिल हैं। फ़ितरी मीरास नौइयत के एतबार से जानदार होती हैं, जिनमें इम्तियाज़ी, तबीयाती और जिस्मानी औसाफ और मकामात भी शामिल हैं, जिनमें मादूम हो जाने के खौफ से दो चार जानवर और दीगर ज़ी हयात मखलूक़ात रहती हैं।
Hijra, Hijri era. Originally an Arabic word, Hijra is used to commemorate the flight or emigration of Muhammad from Mecca to Medina in 622 CE. Muslims adopted this incident as the base year in their calendar. Accordingly, the ensuing era in Islamic calendar has come to be reckoned as the Hijra era, that is AH Anno Hijri. Hijra, Hijri संवत मूल रूप से अरबी शब्द हिज्र का प्रयोग हज़रत मोहम्मद द्वारा 622 ईस्वी में मक्का छोड़कर मदीना जा बसने की याद में किया जाता है। मुसलमानों ने इस घटना को अपने कैलेंडर में आधार वर्ष माना। तब से शुरू होने वाला संवत इस्लामी कैलेंडर में हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है।
हिजरी हिजरी सना। बुनियादी तौर पर अरबी लफ्ज़ हिजरी का इस्तेमाल 622 ईस्वी में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से मदीना हिजरत करने की याद में किया जाता है। मुसलमानों ने इस वाक़े को अपने कैलेंडर के लिए बुनियादी साल के तौर पर अपना लिया। इसलिए इस्लामी कैलेंडर में सन के तयीन हिजरी सना के तौर पर किया जाता है।
Hinayana The term literally means the lesser vehicle in Sanskrit. This term was coined quite early in the first millennium CE to refer to the earliest system of Buddhist doctrine or the tradition. As per this tradition, the highest goal for an individual was the attainment of nirvana and become an arhat, that is, a perfected person or a person who has attained spiritual enlightenment and hence has become free from the cycle of rebirth. This tradition regarded the Buddha as also a human being who became an arhat through the attainment of enlightenment. Accordingly, in this tradition, the veneration of symbols associated with the Buddha, such as the stupas and relics, was considered as meritorious but not essential for attaining nirvana.
Page 61.
Hinayana Sanskrit भाषा के इस शब्द का शाब्दिक अर्थ है छोटी गाड़ी। ये शब्द ईसा की पहली सहस्राब्दी की प्रारंभिक शताब्दियों में बौद्ध सिद्धांत या परंपरा की प्राचीनतम प्रणाली को अभिव्यक्त करने के लिए गढ़ा गया था। इस परंपरा के अनुसार किसी भी व्यक्ति का परम लक्ष्य निर्वाण प्राप्त करना और अर्हत अर्थात पूर्णता और प्रबुद्धता प्राप्त व्यक्ति जो जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो गया हो, बनना था। इस परंपरा में बुद्ध को भी एक मानव माना गया, जो ज्ञान प्राप्त कर अर्हत बन गए थे। इस परंपरा में बुद्ध से संबंधित प्रतीकों, जैसे स्तूप तथा अवशेषों के प्रति श्रद्धा रखने को स्तुत्य तो माना जाता था, पर निर्वाण प्राप्ति के लिए अनिवार्य नहीं।
Hinayana इस इस्तिलाह का मतलब संस्कृत में छोटी चक्री है। इस इस्तिलाह को पहले हज़ार ईस्वी सदी की बिल्कुल इब्तिदा में बौद्ध मत के अव्वलीन उसूल या रिवायत के लिए वाज़े किया गया। इस रिवायत के मुताबिक एक शख्स का सबसे आला मकसद निजात, यानी निर्वाण हासिल करना और अरहट, यानी इंसान कामिल या रूहानी तौर पर रोशन ज़मीर जो जन्म, मरण के चक्कर से आज़ाद हो बनना था। इस रिवायत के एतबार से गौतम बुद्ध हौसले बसीरत के बाद अरहट बन गए थे। लिहाजा उस रिवायत में बौद्ध से ज़्यादा वाबस्ता निशानात, मसलन स्तूपों और तबरकात को काबिल एहतराम समझा जाता था, ताहम हसूल निजात के लिए लाजिम नहीं था।
Hinduism. The term refers to a cluster of religious, philosophical, and cultural traditions and practices native to India.
Most of these traditions and practices are based on concepts of karma, dharma, jnana, doctrine of reincarnation and Vedas as the final scriptural authority. All these traditions and practices have evolved over a long period of time through a complex historical process. The term in this form has come into common usage since 19th century onwards. Hindu धर्म ये शब्द ऐसी धार्मिक, दार्शनिक और सांस्कृतिक परंपराओं तथा पद्धतियों के समूह का सूचक है जिनका प्रादुर्भाव भारत में हुआ है। इनमें से अधिकांश परंपराएँ एवं पद्धतियाँ कर्म, धर्म और ज्ञान की संकल्पनाओं, पुनर्जन्म के सिद्धांत और वेदों को अंतिम प्रामाणिक धर्म ग्रंथ मानने पर आधारित हैं। ये सभी परंपराएँ एवं पद्धतियाँ एक जटिल ऐतिहासिक प्रक्रिया के माध्यम से एक लंबे अरसे में विकसित हुई हैं। इस रूप में हिंदू धर्म शब्द का आम इस्तेमाल 19वीं शताब्दी से ही शुरू हुआ है।
हिंदू मत। इस इस्तिलाह से मुराद हिंदुस्तान की मजहबी, फ़लसफ़ियाना व तहजीबी रिवायत और मकामी मामूलात का मजमुआ है। इन रिवायत व मामूलात में से अक्सर और बेशतर की बुनियाद कर्म यानी अमल, धर्म यानी अकीदा, ज्ञान यानी इल्म, तस्वीर अवतार और वेदों पर बहैसियत आखिरी मजहबी अहकाम के यकीन करने पर मुनहसर है। इन तमाम रिवायात और मामूलात की नशोनुमा एक लंबी मुद्दत के दौरान पेचीदा तारीख़ी अमल के तहत होती रही है। इस इस्तिलाह का आम इस्तेमाल इस मफ़हूम में 19वीं सदी से शुरू हुआ।
Historiography. The term refers to the study of how history is written or handed down through the ages. While writing historiography, a writer takes into consideration the various means by which a historical source is formed, such as the credibility of the sources used, the motives of the author composing the history, and its authenticity. इतिहास लेखन इस विषय के अंतर्गत ये अध्ययन किया जाता है कि इतिहास कैसे लिखा जाता है और कैसे ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुँचता है। इतिहास लेखन करते समय लेखक उन सभी साधनों को ध्यान में रखता है जिनके माध्यम से एक ऐतिहासिक स्रोत तैयार किया जाता है, जैसे प्रयुक्त स्रोतों की विश्वसनीयता, इतिहास तैयार करने वाले लेखक का प्रयोजन और उसकी प्रामाणिकता।
तारीख नवेसी। इस इस्तिलाह से मुराद तारीख के उस मुताले से है कि वो किस तरह लिखी और अहद ब अहद आने वाली नस्लों को मुंतकिल की जाती है। एक मौरिख को तारीख लिखते वक्त कई वसाइल, मसलन इस्तेमाल होने वाले माखिज़ व मसादर की सदाक़ात, तदवीन तारीख से मुताल्लिक मुअल्लिफ़ के अपने मुहर्रिकात और अस्तंद को जहन में रखना पड़ता है, जिनके ज़रिए तारीख़ी माखिज़ को एक शक्ल दी जाती है।
Homo erectus. The term refers to a stage in the human evolution when the hominid developed a fully erect posture. See also hominid. Homo erectus. आदि मानव के विकास की उस अवस्था को होमो इरेक्टस कहा जाता है जब वो पैरों के बल सीधे खड़े होकर चलने लगा था। होमोनिड प्रविष्टि भी देखें।
होमो इरेक्टस यानी इंसान रासत कामात। इस इस्तिलाह से मुराद बनी उन इंसान की एक इर्तिकाई मरहले से है जिसमें इंसान यानी होमिनिड मुकम्मल तौर पर सीधी हालत इख्तियार कर लेता है। मज़ीद देखें hominid.
Homo habilis. The term refers to a hominid species which is characterized by its ability to make use of its front paws as independent hands. Literally, this Latin term means able man or handyman. Homo habilis. ये शब्द मानव की उस अवस्था का सूचक है जब उसमें अपने आगे के पंजों का इस्तेमाल स्वतंत्र हाथों के रूप में करने की क्षमता उत्पन्न हो गई। लैटिन भाषा के इस शब्द का शाब्दिक अर्थ है योग्य मनुष्य या सिद्ध हस्त मनुष्य।
होमो हेबिलिस इंसानी इर्तिकाई के लिहाज से इस इस्तिलाह से मुराद इंसान की वो नस्ल है जिसकी खासियत ये बयान की जाती है कि वो अपने पंजों का इस्तेमाल ख़ुद मुख्तार हाथों की तरह करने के लिए काबिल हो गई थी। इस लातीनी इस्तिलाह का लफ्ज़ी मफ़हूम अहले आदमी या दस दर आदमी है।
Human evolution. Hominids evolved for millions of years to arrive at the stage of present human species. Ramapithecus of Miocene period evolved into Australopithecus africanus of the Pliocene and then to the Homo habilis who could use hands to make tools. From the beginning of the Pleistocene period comes the species of Homo erectus with a straight backbone. This species was replaced by Homo sapien, that is, literally the thinking man, the nearest ancestor to modern day humans. The species with the prefix Homo can be distinguished from the earlier Australopithecus in terms of larger brain size and smaller jaws and teeth, due probably to the difference in dietary, that is food habits.
Page 62.
मानव विकास, मनुष्य को अपनी होमोनिड अवस्था से विकसित होकर वर्तमान अवस्था तक पहुँचने में लाखों वर्ष लगे। मायोसीन काल के रामापिथिकस का विकास प्लायोसीन काल के ऑस्ट्रेलोपिथिकस अफ्रीकनस के रूप में हुआ, जो आगे चलकर होमो हैबिलिस के रूप में विकसित हुआ। ये अपने हाथों से औज़ार बना सकता था। प्लिस्टोसीन काल के प्रारंभ से होमो इरेक्टस का आविर्भाव हुआ, जिसकी रीढ़ की हड्डी सीधी थी। फिर होमो इरेक्टस का स्थान होमो सेपियंस अर्थात चिंतनशील मनुष्य ने ले लिया, जो आज के मनुष्य का सबसे नजदीकी पूर्वज माना जाता है। पूर्ववर्ती ऑस्ट्रेलोपिथिकस और परवर्ती होमो उपसर्ग वाले प्राणियों में मुख्य अंतर ये था कि होमो उपसर्ग वाले प्राणियों का मस्तिष्क ऑस्ट्रेलोपिथिकस की तुलना में बड़ा था और जबड़े तथा दांत उसकी तुलना में बहुत छोटे थे, जिसका मतलब ये हो सकता है कि खान पान की आदतों में बहुत अंतर आ गया था।
इंसानी इर्तिक़ा। बनी उन इंसान लाखों साल नशोनुमा पाने के बाद मौजूदा इंसानी शक्ल के मरहले तक पहुँचा है। मायूसीनी दौर, यानी अर्जियती अहद से मुताल्लिक चौथे दौर के राम पथेकस की तरक्की प्लेस्टोसीन के एस्ट्रोलोपिथेकस अफ्रीकन्स की शक्ल में हुई और बाद में होमो हैबिलिस की शक्ल में हुई, जो हाथों का इस्तेमाल औजार साजी के लिए करते थे। वस्त हयाती दौर, यानी प्लेस्टोसीन की इब्तिदा से नू इंसान, यानी होमो इरेक्टस की रीढ़ की हड्डी सीधी हो गई। इसकी जगह मौजूदा इंसान के करीब तरीन अबवाजाद होमोसेपियन यानी लफ्जी माना सोचने वाला इंसान ने ले ली। होमो से मलहक बनी उन इंसान के मुकाबले में साबका ऑस्ट्रोलेपिथेकस का दिमाग बड़ा और जबड़े और दांत छोटे थे। शायद कि ये फ़र्क ग़िज़ाओं में इख्तिलाफ तबीयत की वजह से था।
Humanism, humanist. The term refers to the worldview in which human values and concerns occupy a central place. Historically, the term is associated with the intellectual and cultural movement which occurred in Italy during the Renaissance period, that is, 14th to 15th centuries, and later spread to other parts of Europe, that is, 15th to 17th centuries. Humanism as a system of thought laid emphasis on a rational understanding of the universe and the place of humanity in it as opposed to the previously held notion of the divine will guiding human affairs. There were several scholars, writers and artists like Pico della Mirandola, that is 1463 to 1494, and Petrarch, that is 1304 to 1374, who spread this message of humanism through their exemplary works and came to be known as humanists. मानवतावाद, मानवतावादी। ये शब्द एक ऐसे विश्व मत का द्योतक है जिसमें मानवीय मूल्यों और सरोकारों को प्रमुखता दी जाती है। ऐतिहासिक दृष्टि से देखा जाए तो ये शब्द उस बौद्धिक एवं सांस्कृतिक आंदोलन से जुड़ा है जो पुनर्जागरण काल अर्थात चौदहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान इटली में छिड़ा था और फिर आगे चलकर अर्थात पंद्रहवीं से सत्रहवीं शताब्दियों में यूरोप के अन्य भागों में भी फैल गया। एक चिंतन प्रणाली के रूप में मानवतावाद ने विश्व को तर्कपूर्ण ढंग से समझने और उसमें मानवता के स्थान को जानने पर बल दिया, जबकि पहले ये समझा जाता था कि कोई दैवी शक्ति है जो मनुष्य की जीवनचर्या को चलाती है। पिको डेला मिरेंडोला अर्थात चौदह से चौदह सौ चौरानवे और पेट्रार्क अर्थात 1304 से 1374 जैसे अनेक विद्वानों, लेखकों और कलाकारों ने अपनी आदर्श कृतियों के द्वारा इस मानवतावादी संदेश का प्रचार प्रसार किया और वे मानवतावादी कहलाए।
इंसान दोस्ती, इंसान दोस्त। इस इस्तिलाह से मुराद एक आलमी नज़रिया है जिसमें इंसानी इकदार और इंसान दोस्ती को मरकज़ी अहमियत हासिल है। तारीख़ी लिहाज से इस इस्तिलाह का ताल्लुक निशाताए सानिया यानी चौदहवीं से पंद्रहवीं सदी के दौरान इटली में रुनुमा होने वाली फ़िक्री व तहजीबी तहरीक से है, जो बाद में यूरोप यानी पंद्रहवीं से सत्रहवीं सदी के दूसरे इलाकों में फैली। इस नज़रिए के बरखिलाफ के इंसानी मामलात मशायत इलाही के मुताबिक अंजाम पाते हैं। इंसान दोस्ती ने एक तर्ज फ़िक्र की गैसियत से कायनात और मकाम इंसानियत को अकली तकाज़ों की रोशनी में समझने पर ज़ोर दिया। पिको डेला मिरांडोला चौदह सौ तिरसठ से चौदह सौ चौरानवे और पेट्रार्क तेरह सौ चार से तेरह सौ चौहत्तर जैसे बहुत से अशाब इल्म फ़िक्र, अहले कलम और फ़नकार थे जिन्होंने इंसानियत के इस पैगाम को अपने मिसाली कारनामों के ज़रिए फैलाया है, उन्हें इंसान दोस्त कहा जाने लगा।
Hunter gatherers. The term is used to refer to those who in early societies subsisted on the hunting of animals, fishing, and the collection of foodstuff from the forest. As a mode of subsistence, hunting gathering is commonly associated with the Paleolithic and Mesolithic periods, though its traces are seen through most periods of human history. Groups relying on hunting and gathering are organized in small bands and are constantly on the move.
आखेटक संग्राहक। इस शब्द का प्रयोग प्रारंभिक समाजों के उन लोगों के लिए किया जाता है जिनका निर्वाह जानवरों के शिकार, मछली पकड़ने और जंगल से खाद्य पदार्थों के संग्रह पर आधारित था। भरण पोषण के लिए शिकार और खाद्य संग्रहण के तरीके को आमतौर पर पुरा पाषाण और मध्य पाषाण काल से जोड़ा जाता है, किंतु इसके साक्ष्य मानवीय इतिहास के अधिकांश कालों में दिखते रहे हैं। शिकार और संग्रहण पर निर्भर रहने वाले समुदाय अपनी छोटी छोटी टुकड़ियाँ बनाकर भोजन की तलाश में सदैव घूमते रहे हैं।
शिकार और ग़िज़ाई अजनास जमा करने वाला। इस इस्तिलाह से मुराद वो लोग हैं जिनका ज़राए माश के इन्हिसार इब्तिदाई समाज में जानवरों के शिकार, माही गेरी और जंगल झाड़ियों से अशाए खुर्दनी जमा करने पर था। ज़राए माश की हैसियत से शिकार और ग़िज़ाई अजनास जमा करना आमतौर पर कदीम हिजरी दौर और वस्त हिजरी दौर से वाबस्ता था। ये तकरीबन पूरी तारीख़ इंसान में नज़र आता है। शिकार और ग़िज़ाई अजनास जमा करने वाले गिरोह छोटे छोटे जत्थे बनाकर ग़िज़ा की तलाश में मुसलसल घूमते रहते थे।
Letter H of Trilingual Dictionary of History for Schools NCERT, read by Suchitra Gupta.
And Mohammad Saad.
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Dr. Shima Shukla Ojha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lingdo. Assistance in Production Tanu Gupta. Framework Advice Ajit Horo. Production Coordination Vandana Arimardan. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.